Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. आपके अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर आपका स्वागत है। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि यार चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए करिए अपने दोस्तों के साथ जरूर से जरूर शेयर करिएगा। और हम तोड़ेंगे 2025 में 95 आपके साथ, है कि नहीं? गुरुजी बहुत ज्यादा कमेंट था, गुरुदेव कमेंट ही था कि यूपी बोर्ड जो है 2025 में 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ला रहा है, वो भी बारहवीं में। जैसे कि उन्होंने एक अपना पेपर कटिंग जारी किया था कि OMR शीट पर परीक्षा देंगे दसवीं के छात्र। जी हाँ, ये न्यूज है 2023 बोर्ड परीक्षा के लिए। सबसे पहले न्यूज पढ़ेंगे, उसके बाद बताएंगे क्या 2025 में आपका लागू होगा या नहीं, क्योंकि साफ साफ यहाँ पे मेंशन किया गया है कि 2025 की इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा में OMR शीट व्यवस्था लागू होगी। उन्होंने बोल दिया होगी, नॉट होगा, हो सकता है, कुछ नहीं, होगी मतलब होगा तो होगा। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे यूपी बोर्ड 2023 में पहली बार हाई स्कूल की परीक्षा में OMR शीट का भी उपयोग करेगा। प्रश्न पत्र हल करने के लिए दसवीं के छात्र छात्राओं को सामान्य उत्तर पुस्तिका के साथ ही OMR शीट भी दी जाएगी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत बोर्ड यह बदलाव करने जा रहा है और इस संबंध में बोर्ड के स्तर भी तैयारियां की गई थी। और ये जो अपडेट निकल के आई थी, पता है कब निकल के आया था? सितंबर में ये न्यूज आई थी। कब आया था सर? सितंबर में। सितंबर में बोर्ड ने बोला था कि दसवीं में OMR शीट लागू होगा। ये सितंबर की न्यूज थी, ठीक है। ऐसा नहीं जुलाई में ही बता दिया था, अगस्त में ही। भाई साहब अचानक वो रिलीज किया था कि हाँ अब हम OMR शीट पर करवाएंगे सितंबर में। उसके बाद बोर्ड ने क्या किया था, अपना सिलेबस रिलीज किया था। उसके बाद उन्होंने सिलेबस के बाद 2023 का अगर हम बात करें सिलेबस की, तो सितंबर में आपका ये न्यूज निकल के आया, आया था। उसके बाद ही उन्होंने अपना सिलेबस भी रिलीज किया था कि हम इस इस चैप्टर से यहाँ यहाँ से हम लोग क्या कराएंगे, ऑब्जेक्टिव से परीक्षा लेंगे, ठीक है। लेकिन अब देखिए यहाँ पर उन्होंने दिया था कि 2023 में दसवीं की बोर्ड परीक्षा, 2024 में ग्यारहवीं की वार्षिक गृह परीक्षा और 2025 में इंटर बोर्ड परीक्षा को OMR शीट व्यवस्था लागू होगी। अब जो 2024 में ग्यारहवीं में भी लॉन्च कर दिया, 2023 में दसवीं में हो चुका था, लेकिन 2025 की बात करें, क्या वो हमारा बोर्ड जो है OMR शीट पर कराएगा कि नहीं? तो मैं आपको बता दूं, अगर बोर्ड को OMR शीट पर परीक्षा करवाना होता तो सबसे पहले वो सिलेबस जारी करती कि कहां से हम ऑब्जेक्टिव परीक्षा करवाएंगे, क्योंकि इस बार देखेंगे तो टाइम पर आपका यूपी बोर्ड का रिजल्ट।
टाइम पर आपका पाठ्यक्रम जो कैलेंडर जारी होता है उसके साथ साथ अभी दो तीन दिन पहले आपका सिलेबस भी जारी किया गया, किसका? यूपी बोर्ड का। और यूपी बोर्ड के द्वारा उसमें सीधा बोला गया, स्पष्ट किया गया कि भाई साहब कक्षा बारहवीं का हिंदी है तो दस हम हिंदी का ऑब्जेक्टिव लेंगे, बायोलॉजी का है तो चार हम ऑब्जेक्टिव लेंगे। लेकिन उन्होंने ये कहीं नहीं मेंशन किया, प्रश्न पत्र बनाने की योजना उन्होंने दिया है साफ़ साफ़, मैंने आपको सिलेबस भी कराया, कहीं पर उन्होंने बीस ऑब्जेक्टिव का ज़िक्र किया नहीं किया। हिंदी में दस होता है दस, फिजिक्स में छह होता है छह, और जीव विज्ञान चार होता है चार, इस प्रकार से वो ज़िक्र किया था। लेकिन उन्होंने कहीं पर भी ये मेंशन नहीं किया कि हम 20 ऑब्जेक्टिव या 30 ऑब्जेक्टिव आपका OMR सीट लेंगे। तो जब उन्होंने कोई भाई चीज़ मेंशन किया ही नहीं तो आप कैसे मान लिए कि 2025 में OMR सीट पर परीक्षाएँ होंगी, यानी कि 20 ऑब्जेक्टिव होगा, 30 ऑब्जेक्टिव होगा। तो जो आपके मन में डाउट है इसको आज कंप्लीट करवा दे रहा हूँ। अगर उसको जारी करना होता कि भैया बोर्ड को जारी करना होता कि हाँ हम जारी कर रहे हैं कि हम 2025 के अंदर 2025 के अंदर हम 20 ऑब्जेक्टिव लेंगे, अगर उसको ये 20 ऑब्जेक्टिव कराना होता तो सबसे पहले सिलेबस जो जारी किया है उसमें वो 20 ऑब्जेक्टिव का ज़िक्र करता। लेकिन एग्जामिनर चाचा ने कई भाई साहब सिलेबस में ये 20 ऑब्जेक्टिव का ज़िक्र किया ही नहीं है। जब एग्जामिनर चाचा ने ये 20 ऑब्जेक्टिव का ज़िक्र किया ही नहीं है तो आप कैसे मान लिए कि हमारे बोर्ड परीक्षा 2025 में जो परीक्षाएँ होंगी वो 20 ऑब्जेक्टिव यानी कि OMR सीट पर कराई जाएँगी? आप कैसे मान लिए और कौन दावा कर रहा है बताइए मुझे। हाँ, भाई साहब जब उन्होंने दसवीं के लिए लॉन्च भी किया था तो पहले ही स्पष्ट कर दिए कि हम OMR सीट पे लेंगे, उसके बाद वो क्या किए थे, सिलेबस को जारी किए थे। आप पता कर सकते हैं किसी से भी कि 2023 में जो सिलेबस आया था पहले ये आया था OMR सीट वाला, उसके बाद वो क्या किया था भैया, सिलेबस को जारी किया था। लेकिन इस बार आप देखेंगे तो मई में ही, मई में ही, मई में ही, वो भी कितने मई को, लगभग कि वही चौदह से पंद्रह मई को आपका सिलेबस जारी किया गया है। सिलेबस वो अपडेट कर दिया, लेकिन उन्होंने ये कहीं नहीं मेंशन किया कि भैया हम ओ ओ एम आर सीट पर बारहवीं की यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ करवाएँगे। क्योंकि अगर OMR सीट पर कराना रहता है तो सिलेबस दिया जाता है बकायदा कि यहाँ यहाँ से हम पूछेंगे। प्रश्न पत्र बनाने की एक योजना होती है। हिंदी में ही मान लो, ठीक है, हम कह रहे हैं कि हिंदी में दस ऑब्जेक्टिव आता है, गद्य और पद्य से साहित्य का विकास, ठीक ना, उनके समय काल से। अब दस तो हो गया, लेकिन दस कहाँ से आएगा सर? और दस जो हमारे एक्स्ट्रा रहेंगे वो कहाँ से लेंगे? अगर उनको व्याकरण से लेना होता तो बताता ना कि व्याकरण से हम ये ये लेंगे दस ऑब्जेक्टिव।
जैसे कक्षा दसवीं में है तो आप किसी के बातों पर, किसी के बहकावे में ना जाइए। अगर करना होता तो सिलेबस में डायरेक्ट मेंशन कर ले, कर देता। अब कहेंगे कि गुरुजी मान लीजिए वो करेगा तो क्या करेंगे? अगर वो करेंगे तो सबसे पहले आपको भैया सिलेबस देंगे। ऐसा नहीं कि पहले आपको पढ़ा दिया गया, पूरा खत्म करवा दिया गया, फिर वो बता रहे हैं कि हम बीस ऑब्जेक्टिव लेंगे। ऐसा नहीं होता सर। प्रॉपर एक प्लानिंग होती है, प्रॉपर चीजों की प्लानिंग होती है, उसके बाद ही उसको एग्जीक्यूट किया जाता है। आपको क्या लगता है अगर सर पड़ोसी का भंडारा है, हाँ भंडारा चल रहा है गुरुजी, मन किया तो आज हम गुरुजी भंडारा करवाएँगे, कुछ नहीं करना गुरुजी, पड़ोसी बुलाए, बढ़िया चाट पूरी फेंक के एकदम निकलवा दिए गुरुजी, हाँ बढ़िया कोहड़ा होड़ा गुरुजी हमारे बगीचवा में फरा हुआ था, ले आए, अब बढ़िया आम का गुरुजी रस बनवा के एकदम भंडारा करवा दिए। तो ये भंडारा वंडारा नहीं आपको लग रहा है कि जाके दो दो किलो आटा लेकर एकदम भंडारा करवा लेंगे गुरुजी उनकी याद में? ऐसा नहीं है सर, ये आपकी पढ़ाई है, आपका सिलेबस है, इसको हल्के मत लीजिए। पता है सर, आप जितना हल्के में लेते हैं हाँ पढ़ाई को, उतना हल्के में नहीं है। आप पढ़ेंगे, फेल होंगे, आपको तुरंत क्या नौकरी मिल जाएगी क्या सर? तुरंत आपको नौकरी नहीं मिलेगी। आपको लग रहा है कि हम बारहवीं पास करके टॉप करके ये करके तुरंत नौकरी ले लेंगे, तो तुरंत नौकरी सर नहीं मिलती ऐसी। आप पढ़ेंगे, फेल होंगे, फिर पढ़ेंगे, फिर फेल होंगे, फिर पढ़ेंगे, फिर फेल होंगे, फिर फिर आपको खुद पर डाउट आएगा, अरे यार मैं फेल होते जा रहा हूँ, मतलब खुद पे अब आपको डाउट आना शुरू हो जाएगा। अब फिर जब आप मेहनत करेंगे तो आप क्या हो जाएँगे सर? सक्सेस हो जाएँगे, आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा, नौकरी मिल जाएगी जो आप चाहते हैं। तो फेलियर जब तक आपके अंदर नहीं घुसेगा ना, तब तक आप सफलता नहीं पा पाएँगे। क्योंकि सर चोट वही जानता है, दर्द, चोट का दर्द जो चोट को सहा हुआ है। कभी जब आपके पैर में सर खीली गड़ी ही नहीं तो सर तकलीफ क्या जानेंगे आप। तो इसी प्रकार सर जो आपका बोर्ड है, अगर 20 ऑब्जेक्टिव कराता तो सबसे पहले सर आपको सिलेबस जारी करता। रही बात मेरी, तो हम सर आपको क्या करेंगे, पूरा हम कंप्लीट करवा देंगे, टॉपिक वाइज कंप्लीट करवा देंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कंप्लीट करवा देंगे, हर एक चीज आपको पढ़ा देंगे, आप चिंता मत करना। केवल आपको एक काम करना है, चैनल को सपोर्ट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और पीडीएफ मटेरियल के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। कक्षा दसवीं वाले जो बच्चे हैं, अगर आपके भाई हैं तो सीएम सर बायोलॉजी हिंदी से जुड़े, वहाँ पे मैं कक्षा दसवीं के साइंस और हिंदी और कक्षा बारहवीं के बायोलॉजी और हिंदी कंप्लीट करवा रहा हूँ। बाकी SKM study तो आपको सभी सब्जेक्ट देगा ही देगा, तो आप लोग जरूर से जरूर जुड़े और आप लोग इसको शेयर जरूर करिएगा। जो आपका डाउट था आज क्लियर हो गया होगा, क्योंकि ये चीज आपको लाकर कोई नहीं देगा, बस मैं आपको ढूंढ कर दिया हूँ भाई साहब, ढूंढ कर लेकर आया हूँ। समझ लीजिए कितना मेहनत करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।